अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस YouTube channel JK study material में। Indian Post Office में अबाउट 1700 प्लस पोस्ट आई हुई हैं, तो इसमें कौन फॉर्म फिल कर सकता है? जैसा कि पहली जो यहाँ पर क्वालिफिकेशन है वो 10th पास से स्टार्ट है, कोई भी इसका Exam नहीं है। अब यहाँ पर इसके लिए फॉर्म कौन फिल कर सकता है, क्या कुछ यहाँ पर इसके लिए एलिजिबिलिटी है वो यहाँ डिस्कस करूँगा, तो आपने ये वीडियो एंड तक देखना है। यहाँ पर जो Post Office के लिए, Indian Post Office के लिए रिक्रूटमेंट आई है, इसमें जो पोस्ट अवेलेबल है, पहले नंबर पे 10 नवंबर से जो फॉर्म फिल करना स्टार्ट हो चुका है, 9 December इसकी Last Date है। जो पोस्ट हैं वो यहाँ पर postal assistant, sorting assistant, postman, mail guard and MTS, ये यहाँ पर पोस्ट हैं। अब इसके लिए कौन लोग एलिजिबल हैं वो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। अब एलिजिबिलिटी जो है वो थोड़ी डिफरेंट है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये लोग जो हैं वो स्पोर्ट पर्सन होने चाहिए। किस टाइप के स्पोर्ट पर्सन होने चाहिए बाकी क्वालिफिकेशन उसके बाद बताता हूँ। तो जो मेन आपके लिए चीज़ आ जाती है, तो यहाँ पर ये स्पोर्ट पर्सन के लिए अब किस टाइप के, ऐसा स्पोर्ट पर्सन जिसने स्टेट को रिप्रेजेंट किया हो और या कंट्री किया हो, नेशनल या इंटरनेशनल लेवल कोई गेम खेली हो। सेकंड, ऐसा कोई स्पोर्ट पर्सन जिसने यूनिवर्सिटी या इंटर यूनिवर्सिटी टूर्नामेंट खेला हो, तो जो यहाँ पर inter university state board sports board ने इसको कंडक्ट किया हो। या फिर ऐसा स्पोर्ट पर्सन जिसने यहाँ पर state school team national sport games वगैरह खेली हो अपने स्कूल लेवल पे, ऑल इंडिया स्कूल्स गेम्स में। या कोई ऐसा स्पोर्ट पर्सन जिसके पास नेशनल अवार्ड हो physical efficiency under national physical efficiency drive. अगर आपके पास इनमें से कोई भी चीज़ है, किसी का भी सर्टिफिकेट है, अब यहाँ पर आगे आपने बढ़ना है, अदरवाइज़ नहीं बढ़ना है। इनमें से अगर आपको चीज़ें हैं तो आप यहाँ पर देखो जो भी यहाँ पर पोस्ट है उसके लिए क्या है। अगर यहाँ पर आपके लिए पोस्ट पोस्टल असिस्टेंट है तो आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए, मतलब ग्रेजुएशन होनी चाहिए और कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। अगर आपको पोस्टमैन के लिए जाना है या मेल गार्ड के लिए जाना है तो आपका 12th पास होना चाहिए, जो ज़्यादा ज़रूरी है। एंड आपको लोकल लैंग्वेज जहाँ के लिए आप फॉर्म भरोगे वहाँ की लोकल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। आपको थोड़ी बहुत कंप्यूटर नॉलेज होनी चाहिए। आपके पास लाइसेंस होना चाहिए टू व्हीलर का या लाइट मोटर व्हीकल का। एमटीएस के लिए जो मल्टीटास्किंग स्टाफ है 10th पास होना चाहिए, सिंपल, सिर्फ और सिंपल 10th पास। अगर एज की बात करें, सब भी यहाँ पर जितने भी पोस्ट हैं सब के लिए मल्टीटास्किंग स्टाफ को छोड़कर बाकी सब के लिए 18 से 27 होनी चाहिए। अगर एमटीएस है तो 18 से 25 ईयर होनी चाहिए। अगर सैलरी की बात करें पोस्टल असिस्टेंट की 25,500 से लेकर 81,000, सॉर्टिंग असिस्टेंट की भी सेम, एंड पोस्टमैन की 21,700 से 69,100, मेल गार्ड की 21,700 से 69,000, एमटीएस की 18,000 से लेकर 56,900। जो इसका 18,000 होगा वो यहाँ पर बेसिक पे होगा, प्लस बाकी यहाँ पर लगा के जो सैलरी इसकी है 25,000 प्लस जाएगी, जो बेसिक है इस एमटीएस की। ऐसे आप देख सकते हैं बाकी की भी इंक्रीज हो जाएगी। अब जैसा कि मैंने बोला था स्पोर्ट्स में होना चाहिए, अब किस स्पोर्ट में होना चाहिए वो देखो। यहाँ पर ये सभी स्पोर्ट्स मेंशन हैं कि इन स्पोर्ट्स में आपको वो वाले सर्टिफिकेट होने चाहिए जो यहाँ पर मेंशन हैं। ये आप देख सकते हैं टोटल 64, 65 स्पोर्ट्स जो हैं वो मेंशन है यहाँ पर, आप इनका नाम देख सकते हो। अगर, अगर इन स्पोर्ट्स में आपका किसी में भी है तो आप यहाँ पर एलिजिबल हो। तो अगर आपने अप्लाई करना है तो ये लिंक आपके लिए अवेलेबल है। एप्लीकेशन फ़ीस जो आपकी 100 रुपीज़ होगी।
अब अगर सर्कल वाइज पोस्ट देखें टोटल तो आपको कहाँ भरना है? देखो ऑलमोस्ट यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर के बच्चे देख रहे होंगे तो जम्मू एंड कश्मीर के लिए यहाँ पर कोई भी सीट नहीं है। जम्मू एंड कश्मीर के लिए कोई भी सीट नहीं है। तो अगर आपको outside Jammu and Kashmir job करना चाहते हो तो आप यहाँ पर देख सकते हो। आउटसाइड जम्मू एंड कश्मीर, अगर आप आंध्र प्रदेश में जॉब करना चाहते हो, पोस्टल असिस्टेंट की ट्वेंटी सेवन, सॉर्टिंग असिस्टेंट की टू, पोस्टमैन की फिफ्टीन, इसकी मेल गार्ड की कोई नहीं है, मल्टीटास्किंग की सेवनटीन। ऐसे ही आपने देखना है कि आप कहाँ पर करना चाहते हो, आपको नज़दीक क्या पड़ता है। कोई स्टूडेंट ऐसा होगा जो बोलेगा चलो मुझे दिल्ली में करना है, दिल्ली में अगर मुझे जॉब मिल जाएगी तो कोई मसला नहीं है। तो थर्टी फोर यहाँ पर पोस्टल असिस्टेंट की, फोर्टीन सॉर्टिंग असिस्टेंट की, टेन पोस्टमैन की है, मेल गार्ड की तो कोई नहीं है, ट्वेंटी नाइन यहाँ पर एम टी एस की है। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं सभी यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो ये सभी आपको कहाँ किस स्टेट में, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर में कोई सीट नहीं है, बाकी किसी स्टेट में अगर आप जाना चाहते हो तो यहाँ पर अवेलेबल है सबको। इसका पीडीएफ फाइल जो है वो टेलीग्राम पेज पे मिल जाएगा, टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो।